हे गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि fitness का सारा update सबसे पहले हमारे YouTube channel Singh fitness era पे मिलेगा। तो मैं मनीष सिंह, आप लोग देख रहे हो Singh fitness era. तो आज मैं fitness इंडस्ट्री से बहुत सारा update लेकर आया, तो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला बड़ा update है वो है junaid Kaliwala की तरफ से। देख सकते हो उन्होंने अपना एक physique update शेयर करा और रियली बताऊं इसमें तो बहुत इंप्रेसिव लग रहे गाइस। अब अगेन फिर बात वही आता है कि ऑफ the stage तो बहुत अच्छे दिखते थे और फिर दिख रहे हैं, but on the stage I don't know इनको क्या हो जाता है। बाय the way कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ये पिक विक में गलती जरूर कर रहे हैं जो कि I think सीखेंगे और इन अपकमिंग टाइम कुछ अच्छा करेंगे। तो पॉजिटिव सोच के साथ आप लोग comment करके बताना कि इनका physique आप लोग को कैसा लगा। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है Delta दिलीप की तरफ से। तो देख सकते हो उन्होंने भी अपना करंट physique update शेयर करा एंड कंडीशनिंग देख सकते हो अपने कोच के साथ हैं जो कि बहुत अच्छा कंडीशनिंग तो दिख रहा। आर्म्स का साइज भी देख सकते हो और शोल्डर में राउंडनेस भी देख सकते हो और फाइबर फाइबर और ओब्लिक भी अच्छा खासा विजिबल देख रहा हूँ। इस बार इस बार तो इनका प्लेसिंग भी बहुत अच्छा फोर्थ प्लेस इन्होंने सिक्योर करा था। तो let's see guys, क्योंकि यार ये ऑन the stage ना बहुत ही तगड़ा मतलब हार्डनेस के साथ लेकर आते हैं, बट let's see guys देखते हैं इन अपकमिंग टाइम कितना बढ़िया करते हैं। बाय the way इस कंडीशन को देखकर आप लोगों को क्या लगता है आप लोग comment करके जरूर बताएं। जो हमारा नेक्स्ट update है वो है सुनील यादव की तरफ से। तो उन्होंने अपना full condition current physique update share करा, देख सकते हो कंडीशनिंग ऑन the point लग रहा है। लेकिन देखो क्या है ना, यदि Olmpiya लेवल पे जाना तो इस physique को देखकर लग रहा है कि टू ट्वेल्व डिवीजन में इनको थोड़ा और साइज चाहिए, अपने मसल मास अपने फ्रेम में पुट ऑन करेंगे तो और अच्छा दिखेंगे। बाय the way देखो कंडीशनिंग तो बहुत अच्छे दिख रहे हैं, आर्म्स में देख सकते हो पिक बहुत अच्छे तरीके से बाइसेप्स का दिख रहा है, क्वाड्स देख सकते हो बड़े बड़े दिख रहे हैं, ओवरऑल कंडीशनिंग बहुत अच्छा है। Let's see guys देखते हैं क्या ये इस साल कोई और शो में कॉम्पीट करते हैं और क्या क्वालिफाई करते हैं फिर नहीं। जो भी है इनका कोच जो है नहीं रेम्बूड है, जो भी जैसा भी update आएगा मैं आप लोग को जरूर बताऊंगा। गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है राजा अजीत की तरफ से। देख सकते हो उन्होंने भी अपना करंट कंडीशन शेयर करा, कंडीशनिंग ऑन the point लग रहा है। इसमें शोल्डर में देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा फाइबर, बहुत ही मैसेसिव लुक लग रहा, लेकिन ऑन the stage इस बार ये बहुत अच्छे नहीं दिख रहे थे। और इनका अपने फ्रेम में तो इन्होंने मसल मास पुट ऑन करा, बट जो कंडीशनिंग इन्होंने लास्ट टाइम लेकर आए थे प्रो कार्ड के टाइम में या फिर थाईलैंड वाले शो में, उस कंडीशनिंग के साथ नहीं आए थे, जिसकी वजह से इनका कोई बहुत अच्छा प्लेसिंग सिक्योर नहीं कर पाए। बट इन अपकमिंग टाइम इनके अंदर पोटेंशियल है कि बहुत अच्छा करेंगे। और इन्होंने एक लाइव वीडियो में जैसे कि बताया कि इनका टारगेट है कि दो हज़ार चौबीस तक ये टॉप टेन टॉप फाइव में Olmpiya में क्रैक करेंगे। Let's see guys क्या होता है। All the best to Raja Ajit. तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है Bilal Ali की तरफ से। तो उन्होंने आज अगेन फिर से अपना करंट physique update शेयर करा और कैप्शन में उन्होंने लिखा getting there four weeks out mister Olympic. Conditioning तो देखो बहुत अच्छा दिख रहा है इसमें गाइस, लेकिन कहीं ना कहीं साइज में भी मैटर कर सकता है, बट जरूर कुछ ना कुछ ये अच्छा करेंगे। इनका प्लेसिंग हम लोग को सबसे ज़्यादा इन पे मैं फोकस करूंगा कि इनका प्लेसिंग और bhuwan Chauhan से मैं कंपेरिजन करूंगा, देखते हैं, क्योंकि उसके पहले बहुत हाइप बन रखा था। तो अब Olmpiya क्या शेप ही दिखेगा इनका, कितना बढ़िया प्लेसिंग, कितना अंदर और भी stage off the stage athletes कुछ और दिखता है और ऑन the stage कुछ और, तो हम लोग को देखेंगे किस प्रकार से वो दिखेंगे ऑन the stage.
तो बताना आप लोग इनका कंडीशन आप लोग को कैसा लगा। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है तरुण गिल की तरफ से। तो उन्होंने कुछ टिप्स शेयर करा कि आप किस तरीके से अपना बाइसेप्स को हमेशा पंप रख सकते हो। तो आप इस वीडियो को देखना है। तरुण गिल के बारे में आप लोग क्या सोचते हो comment करना ना।
गर्लफ्रेंड को इम्प्रेस करना है, लोगों को इम्प्रेस करना है अपने आर्म साइज से, बस एक काम करना है। जाने से पहले खाली रॉड है ना, खाली रॉड से कितने रेपिटेशन?
50 रेपिटेशंस खाली रॉड से करने हैं लगातार बिना ब्रेक के। 50 रेपिटेशंस बाइसेप्स पे लगातार,
ये फास्ट, धीरे नहीं फास्ट।
अब इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है? लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड आपके बाइसेप में रहेगा, काफ़ी टाइम तक रहेगा। <clears throat> किसी भी पार्टी में जाना है, किसी भी ओकेजन में जाना है, उससे पहले जस्ट एक सेट 50 रेप्स का खाली रॉड से करना है और काफ़ी देर तक ये रिटेन होगा।
हो, और ये पंप आपका लास्ट करेगा दो से तीन घंटे, फिफ्टी रेपिटेशन बिना रुके।
बिल्कुल।
मैं तो आपको डेमो के लिए दिखाया और आप देख सकते हो पंप, तो फिर कोई भी हो जाएगा आपसे इम्प्रेस और बोलेगा भाई साहब आज gym ज़्यादा हो गया कुछ आपका। <laughs> ट्राई करना।
तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है गुरुजी मुकेश गहलोत की तरफ से। तो उन्होंने आप लोग के लिए कुछ टिप्स शेयर करा, तो मैं लेकर आया हूं। आप गुरुजी के बारे में आप लोग एक comment जरूर करना।
आपको ज़्यादातर बिगनर्स को वेट होगा कि बाइसेप के वीक पॉइंट पे कब बात होगी, तो आज का वीडियो आपके बाइसेप के लिए ही है। आपने ये छोटा मसल है, वीक पॉइंट स्ट्रॉन्ग पॉइंट पे नहीं जाना, बस एक की पॉइंट आपको दूंगा। सबका एक ही वो होता है बाइसेप में पीक कैसे आए, और पीक आएगी आपकी तब जब आप, आप वेट को बिल्कुल बॉटम से उठाएंगे। शोल्डर का कम से कम इन्वॉल्वमेंट करना है, यानी एल्बो को लिफ्ट नहीं करना है, और वेट को बिल्कुल इस पोजीशन से आपने लेके आना जैसे वीडियो में दिखाया है, बॉटम से। आप क्या करते हैं, पूरा नीचे जाते नहीं है, रास्ते में से वेट को वापस खींच के ले आते हैं, डंबल हो या बारबल हो। और ये सबसे वर्स्ट कंडीशन है कि आपके बाइसेप की पीक अच्छी नहीं आएगी। एल्बो कम उठानी है, बॉटम से वेट को उठाना और पीक कॉन्ट्रैक्शन करना, बस ये तीन पॉइंट है, ये याद रखो और अपनी ट्रेनिंग करो। बारह वीक के अंदर देख लेना आपकी पीक में कितना इंप्रूवमेंट आ जाएगा बाइसेप की। Thank you.
तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है रायन टेरी की तरफ से। तो उन्होंने अपना करंट physique update शेयर कर कर दिया जो कि 4 वीक्स आउट है। कंडीशनिंग देख सकते हो, इस बार तो बहुत ही ज़्यादा मैसिव लुक लग रहा है गाइस, और इस बार इनका जो है प्लेसिंग में कुछ सुधार जरूर होना चाहिए। कंडीशनिंग ऑन द पॉइंट लग रहा, शोल्डर में राउंडनेस देख सकते हो बहुत अच्छा दिख रहा, मतलब शोल्डर और आर्म्स का ना जो डिफ्रेंशिएट होना चाहिए वो दिख रहा। कॉलर देख सकते हो बहुत अच्छा है, बट कहीं ना कहीं चेस्ट में थोड़ा सा मसल मास कमी दिख रहा। बट लेट्स सी गाइस, देखते हैं क्या होता है। बाय द वे इस physique को देख रहा आप लोग को क्या लगता है, आप लोग comment करके जरूर बताना। गाइस आज के लिए बस इतना। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना। नेक्स्ट वीडियो आने वाला है bhuwan Chauhan versus Rahul fitness, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि बेल आइकन दबाना, ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग के पास पहुंचे। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।